हेलो दोस्तों, नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका exam gurooji चैनल के वीडियोस में। और आज हम बात कर रहे हैं यूनिट सात के उन टॉपिक्स की जो नए आपके सिलेबस में जुड़े हैं। यूनिट सात विज्ञान और पर्यावरण से संबंधित यूनिट है। इसमें मैं आपको तीन टॉपिक पहले पढ़ा चुका हूं। चौथा टॉपिक जो हम बात करेंगे आज, खाद्य प्रसंस्करण की, यानी कि फूड प्रोसेसिंग की। याद रखिएगा, फूड प्रोसेसिंग एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमारी इंडस्ट्री को लेकर, हमारे सिलेबस में नया जुड़ा है, तो इससे आने वाले समय में नंबर ऑफ क्वेश्चंस को बढ़ने की संभावना है। आपके पास जो बुकलेट है, इस प्रकार की बुकलेट होगी अन्य विविध सामान्य ज्ञान की। इस बुकलेट में या अन्य विविध सामान्य ज्ञान की बुकलेट से जिनके पास नोट्स है उनके पास उसमें ये टॉपिक दिया गया है। और मैं निवेदन करूंगा कि आप क्या करके आया करें, आने से पहले इस क्लास में इन सबको पढ़ के आया करें, ताकि आपके जो कॉन्सेप्ट हैं वो अच्छे से क्लियर हो जाएं, जो चीजें समझ में ना आई हो वो आपको समझ में आ जाए। अगर अभी आप नोट्स प्राप्त करना चाहते हैं तो नोट्स प्राप्त कर सकते हैं। नोट्स प्राप्त करने के लिए आपको बारह सौ निन्यानवे रुपए का पेमेंट करना पड़ेगा और ये नोट्स आपको मिल जाएंगे हमारी एप्लीकेशन से। एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए अगर अभी तक आपने ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो। उसके अलावा यहां पर आपको इंग्लिश मीडियम के नोट्स भी मिल जाएंगे तेरह सौ निन्यानवे में, और मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी टेस्ट सीरीज चार सौ निन्यानवे में मिल जाएगी। ये भी आप ज्वाइन कर सकते हैं एप्लीकेशन से ही। अधिक जानकारी के लिए इन नंबर्स पर आप संपर्क कर सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं वीडियो की। वीडियो की शुरुआत करेंगे तो सबसे पहले बात करेंगे हम सबसे पहले आखिर जो फूड प्रोसेसिंग है वो है क्या, इसे कहते हैं किसे फूड प्रोसेसिंग, जिसे आज खाद्य प्रसंस्करण हिंदी में कहते हैं फूड प्रोसेसिंग, इसका नाम इंग्लिश में है। जो भोजन है उस भोजन यानी भोज्य जो पदार्थ है, जैसे गेहूं है या दूसरे जो भोज्य पदार्थ है, उसका इस्तेमाल करके उसको प्रोसेस करके उसकी मूल्य में वृद्धि कर देना, राइट। ये होता है सिंपल सा फूड प्रोसेसिंग का मीनिंग। और डिटेल में इसको समझ लेते हैं तो खाद्य प्रसंस्करण एक उद्योग है, इसमें खाने की जो वस्तुएं होती हैं उसको प्रोसेस करके यानी उसमें उसमें कुछ चेंजेस करके उसके रूप में परिवर्तन करना, उसको नए रूप में उपलब्ध कराना, राइट। और इसी के लिए जुलाई उन्नीस सौ अट्ठासी में खाद्य प्रसंस्करण क्षेत्र को प्रोत्साहित करने के लिए एक अलग से मंत्रालय बनाया गया था, खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय। यह मंत्रालय उन्नीस सौ अट्ठासी में स्थापित किया गया था। उससे पहले भारत सरकार में यह मंत्रालय नहीं था। अब जरा मुझे कमेंट करके बताओ, वर्तमान में खाद्य प्रसंस्करण एवं उद्योग मंत्रालय किस मंत्री के पास में है? इससे पहले यह मंत्रालय हरसिमरत कौर सिंह बादल के पास था, लेकिन ये जो तीन कृषि कानून आए हैं उस समय उन्होंने इस मंत्रालय के अपने मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया था।
तीन बिलों के विरोध में, किसानों के सपोर्ट में। अभी इस मंत्रालय का मंत्री कौन है ये जरा कमेंट करके आप मुझे बताइए। मैं भारत सरकार की बात कर रहा हूं, मध्य प्रदेश सरकार की बात नहीं कर रहा हूं, मैं भारत सरकार की बात कर रहा हूं। बताओ जरा कौन थे मंत्री, एक बार कमेंट के। नरेंद्र सिंह तोमर, बिल्कुल सही है। नरेंद्र सिंह तोमर जो वर्तमान में कृषि मंत्री हैं, केंद्रीय कृषि मंत्री, उनको इसका अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया था। तो इसमें क्या होता है, तो खाद्य प्रसंस्करण उद्योग ऐसा मतलब जिसमें प्राथमिक कृषि उत्पादों, प्राथमिक कृषि उत्पाद कौन से उत्पाद होते हैं, यानी कि जो कृषि उत्पाद सीधे खेत से आते हैं, राइट। खेत से आने वाले कृषि उत्पाद आपके हो गए, आलू हो गया। अब आलू की चिप्स बना दी तो वो एक अलग हो गया, उसको प्रोसेस करके अलग आपने कर दिया, राइट। उसी प्रकार से गेहूं हो गया, गेहूं का आपने आटा बना दिया तो वो एक है, आटे से बाद में बिस्किट बना दिया तो वो तीसरी प्रोसेस है, राइट। तो आपने ये जो प्राथमिक कृषि उत्पाद हैं इनका मूल्यवर्धन किया जाना, मूल्यवर्धन किया जाना। उदाहरण के लिए देख लीजिए डेयरी उत्पाद, डेयरी उत्पाद सबसे अच्छा उदाहरण है। आप अगर खरीदने के लिए जाएंगे, क्या खरीदने के लिए जाएंगे, आप खरीदने के लिए गए दूध, डेयरी उत्पाद में, तो दूध थोड़ा सा सस्ता होता है, लेकिन उसी दूध का आपने पनीर बना दिया तो वो थोड़ा सा और ज्यादा फायदेमंद होता है। और उसी के अलावा उसी पनीर से आपने पनीर की कोई सब्जी बना दी तो वो फिर क्या हो जाएगा, और महंगा हो जाएगा, उतना सही पनीर और ज्यादा महंगा। तो ये कुल मिलाकर क्या हो रहा है, उसका स्वरूप को परिवर्तन करने के साथ साथ उसके मूल्य में भी वृद्धि हो रही है। आप आप मार्केट में खरीदने जाओ शाही पनीर की सब्जी महंगी मिलेगी, अगर शाही पनीर में जितनी सब्जी डली है उतना पनीर खरीदोगे सस्ता मिलेगा, और उतना पनीर जितने दूध से बना उतना दूध खरीदोगे तो पनीर से भी सस्ता उतना दूध मिल जाएगा। तो ये क्या कहलाता है, ये कहलाता है आपका डेयरी उत्पाद। उसी प्रकार से दूध, फल, सब्जी, इनका प्रसंस्करण और पैकेट बंद भोजन। आप देखें चिप्स खरीदने जाते हैं मार्केट से, आप चिप्स खरीदते हैं, राइट, कितनी सी चिप्स होगी, एक आलू की भी चिप्स नहीं है। आप एक आलू खरीदो या चिप्स खरीदो, कितना महंगा, कितना गुना अंतर है। एक पैकेट जो चिप्स होता है उसमें आप आधा किलो, एक किलो तक आलू खरीद सकते हो और एक किलो से ऐसे बहुत सारे पैकेट बना सकते हो। तो ये फूड प्रोसेसिंग है। ये आपको याद रखना है कि जब चीजों का मूल्यवर्धन किया जाता है उनके स्वरूप में परिवर्तन करके, ये कहलाता है फूड प्रोसेसिंग, राइट। आगे बढ़ेंगे। अब फूड प्रोसेसिंग की बात कर रहे थे हम, तो यहां पर फूड प्रोसेसिंग की तीन पार्ट होते हैं, तीन तरीके होते हैं या तीन उनके स्तर होते हैं। एक होगा प्राथमिक प्रसंस्करण, यानी कि सीधे स्तर पर सबसे पहला स्वरूप का चेंज किसी भी उसमें, राइट। देखेंगे हम यहां पर, तो प्राथमिक प्रसंस्करण में क्या होगा, उसका भौतिक स्वरूप नहीं बदलेगा, यानी कि गेहूं गेहूं जैसा रहेगा, गेहूं पिस के आटा नहीं हो जाएगा। याद रखिएगा, भौतिक स्वरूप मतलब जो चीज जैसी है वो वैसी की वैसी रहेगी, केवल उसकी सफाई हो जाएगी। गेहूं में ज्यादा थोड़ा दिक्कत थी, गेहूं में कंकड़ थे, पत्थर थे और प्रकार की अशुद्धियां थी, उनको छांट लिया, उसकी ग्रेडिंग कर ली, अच्छा गेहूं, थोड़ा मध्यम गेहूं, खराब गेहूं, इस प्रकार से उसकी ग्रेडिंग कर ली, उसकी छटाई कर ली, उसको पैक कर दिया। तो ये भी एक प्रकार का क्या हो जाएगा, फूड प्रोसेसिंग ही है। यानी कि गेहूं किसान से व्यापारी लोग क्या करते हैं, गेहूं खरीदते हैं और उन गेहूं की फिर ग्रेडिंग करने के बाद मार्केट में बेच देते हैं। सीधा गेहूं मार्केट में अगर वो बेचेंगे किसान व्यापारी तो उसका ज्यादा पैसा लेते हैं। तो ग्रेडिंग करने से, सफाई करने से, छटाई करने से तो क्या हो जाएगी, उसकी मूल्य में वृद्धि हो जाएगी, राइट। चलिए, तो ये आपको याद रखना है कि प्राथमिक प्रसंस्करण किसे कहते हैं, जिसमें चावल, चीनी, खाद्य तेल और आटा मिल जो होती है वो प्राथमिक संस्करण के उदाहरण है, राइट। अब आगे देखेंगे माध्यमिक प्रसंस्करण। माध्यमिक प्रसंस्करण में क्या जाएगा, तो जो कच्चे कृषि और पशु उत्पाद है, जैसे कि पशु उत्पाद का मतलब क्या हुआ, पशुओं से प्राप्त होने वाली चीजें, दूध इसमें हम मान लेते हैं। कृषि उत्पादों में आप मान लीजिए आलू है, गेहूं है, ये चीजें हैं। तो उनको इस प्रकार से रूपांतरित करना कि उनकी जो मूल भौतिक विशेषताएं हैं उनमें बदलाव आ जाए। जैसे आप गेहूं लिए और गेहूं का क्या करवा दिया, आटा पिसवा दिया, गेहूं को पिसवा के आटा बनवा लिया। तो इसमें क्या लगेगा, इस प्रोसेस में आपको आवश्यकता पड़ेगी अब मशीनों की और ज्यादा मानव श्रम की, राइट। तो मशीनें और मानव श्रम का इस्तेमाल इसमें बढ़ जाएगा, बिजली चाहिए, पूंजी चाहिए, तब जाके ये मूल्य संवर्धन होगा। और पहले की अपेक्षा इसमें क्या हो जाएगा, और ज्यादा मूल्य संवर्धन होगा। गेहूं आप खरीदने जाओगे मार्केट में, गेहूं खरीदने जाओगे तो गेहूं कितने का रुपए किलो मिलेगा आपको, 20-22 रुपए किलो पर केजी गेहूं मिल जाएगा, राइट। अब आप आटा खरीदने गए, आईटीसी कंपनी आई, पतंजलि आया, उनने आटा बना दिया। अब आटा खरीदने गए तो यही आटा कितने में मिल रहा, 45 रुपए पर केजी के हिसाब से आपको मिल रहा है। यही फूड प्रोसेसिंग है, यही क्या है, फूड प्रोसेसिंग है, प्राइस को इंक्रीज करना। तो माध्यमिक प्रसंस्करण में फल, सब्जियां, डेयरी, बेकरी, चॉकलेट, इस प्रकार के प्रसंस्करण शामिल है। कुल मिलाकर आपको पता होना चाहिए कि प्राथमिक प्रसंस्करण में क्या आता है, माध्यमिक प्रसंस्करण में क्या आता है, और तीसरा जो प्रसंस्करण होता है वो तृतीयक, द्वितीयक के बाद क्या आएगा, तृतीयक प्रसंस्करण। इसमें क्या हो जाएगा, इसमें तुरंत खाने योग्य चीजों में उनको चेंज कर दिया जाता है। आटे को आप तुरंत खा सकते हो क्या? नहीं खा सकते भाई, गेहूं से बना आटा, अब आटे को तो आप खाओगे नहीं, तो आटे को उठा के अब हमने क्या बना दिया, बिस्किट बना दिया। तो गेहूं जब किसान के पास था वो एक चीज थी, अब गेहूं को उन्होंने कर दिया साफ, गेहूं को कर दिया गेहूं को साफ, तो गेहूं फर्स्ट इसको हम नाम दे देते हैं, गेहूं हो गया फर्स्ट। तो ये क्या था, ये था प्राथमिक प्रसंस्करण। अब गेहूं फर्स्ट के बाद उसको हमने पिसवा दिया, क्या कर दिया, पिसवा दिया, तो अब क्या बन गया ये आटा। ये जो प्रोसेस कहलाई, ये क्या कहलाई, दूसरी प्रोसेस द्वितीयक प्रसंस्करण।
राइट। और इस आटे से हमने बना दिए बिस्किट। क्या बना दिए इससे हमने? बिस्किट बना दिए। तो ये जो प्रोसेस कराई ये हुआ तृतीय प्रसंस्करण। समझ में आ गया? प्राथमिक, द्वितीय और तृतीय प्रसंस्करण में क्या है? तो कृषि और पशु उत्पादों को तुरंत खाने योग्य स्थिति में बना दिया जाता है इसमें। और इसमें शीतल पेय आते हैं। शीतल पेय मतलब आपने Mirinda, Thums Up, Coca Cola इस प्रकार की चीजें पी होंगी, ये इसमें आती हैं। दही, बिस्किट, इस प्रकार के उसमें चेंज करके इनका मूल्यवर्धन किया जाता है। और यहां सबसे ज्यादा मूल्यवर्धन होता है। सिंपल सा उदाहरण देता हूं मैं आप लोगों को। गराड़ू नाम सुना होगा आप में से बहुत सारे लोगों ने खाया होगा। गराड़ू होता है, आप 10-20 रुपए किलो मार्केट में आराम से वो मिल जाता है, खुल मार्केट से मतलब किसान से खरीदता है। वही गराड़ू 600 रुपए किलो बिकता है। कब बिकता है 600 रुपए किलो? जब उसी को क्या कर लिया जाए, तल के उस पर मसाला वसाला डाल के, और आप जाओगे मार्केट में खाने के लिए तो जरा सा देंगे आपको। चिप्स इसका बहुत बेहतरीन उदाहरण है। आलू की चिप्स, एक आलू आधा किलो आलू की चिप्स आपने ली, दस रुपए का आलू की आलू खरीदा और उससे जब आप चिप्स बना दोगे तो वो कम से कम 200-300 रुपए में बेच दोगे, राइट। तो ये आपको याद रखना है कि ये तृतीयक प्रसंस्करण के अंतर्गत आता है। चलिए आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ जाते हैं। अब आगे तो भारत में जो अधिकांश प्रसंस्करण है वो प्राथमिक प्रसंस्करण के अंतर्गत ही आते हैं। द्वितीयक और तृतीयक अभी हमारे यहां बहुत ज्यादा नहीं है। अधिकांश द्वितीयक में ही प्राथमिकता में आ जाते हैं और प्राथमिक में देखेंगे तो मूल्य वृद्धि कम होती है। दस रुपए की चीज ज्यादा से ज्यादा बीस रुपए की हो जाएगी, द्वितीय में दस रुपए की चीज चालीस रुपए की हो जाएगी, लेकिन तृतीय प्रसंस्करण के अंदर दस रुपए की चीज सीधी सौ रुपए की हो जाएगी। इतना अंतर लगभग आ जाता है, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो किसान की आय बढ़ाने के लिए जो प्रसंस्कृत खाद्य उत्पाद हैं उनकी मूल्य श्रृंखला को आगे बढ़ाना होगा, तब जाके किसानों की आय बढ़ेगी। अब आगे बढ़ जाते हैं, बात करते हैं भारत की स्थिति की। आखिर खाद्य प्रसंस्करण में भारत कहां खड़ा हुआ है, भारत की क्या स्थिति है। तो खाद्य प्रसंस्करण में भारत के पास पांच क्षेत्र हैं। एक डेयरी उत्पादों का हम प्रसंस्करण करते हैं, फूड प्रोसेसिंग करते हैं। एक फल सब्जियों की प्रसंस्करण करते हैं, एक अनाज का प्रसंस्करण करते हैं, मांस मछली का प्रसंस्करण करते हैं, और पोल्ट्री यानी कि कुक्कुट पालन, बतख और मुर्गियां, तो इनके पालन का प्रसंस्करण, ये पांच क्षेत्रों के अंदर प्रसंस्करण किया जाता है। तो भारत के अंदर अभी भी आप देखेंगे बहुत बड़ी मात्रा में हमें जो आयात पर निर्भर रहना पड़ता, बहुत सारा हमारा खाने का सामान विदेशों से आता है, राइट। तो खाद्य प्रसंस्कृत उत्पाद हम क्या करते हैं, अभी भी बड़ी मात्रा में विदेशों से आयात करते हैं। करीब हम क्या करेंगे, 370 अरब डॉलर के मूल्य के बराबर की देश के अंदर खपत हो रही है, यानी इतना इतने मूल्य का हम खा जाते हैं खाद्य प्रसंस्करण का सामान। इसका अधिकांशतः हम विदेशों से आयात करते हैं, हमारे यहां मंगवाना पड़ता है। और 2025 तक यह आंकड़ा करीब एक ट्रिलियन डॉलर हो जाएगा।
अभी एक ट्रिलियन कितना होता है? एक ट्रिलियन कितनी जीरो होती है भाई ट्रिलियन में? जरा कमेंट करके बताओ तो मुझे, आप में से कौन कौन ज्ञानी है? बीजेपी कांग्रेस से आपको याद हो गई है ट्रिलियन की जीरो, आप जरा कमेंट करके बताओ कितनी जीरो होती है, बताओ भाई कितनी जीरो होती है ट्रिलियन में एक के बाद? ग्यारह जीरो बताओ। और क्लास शेयर कर दो, क्लास को शेयर कर दो, हालांकि प्रश्न नहीं पूछा जाएगा आपसे। देखिए मैं बता देता हूं, दस के बाद ग्यारह जीरो और एक के बाद बारह जीरो, एक के बाद बारह जीरो, ये होता है ट्रिलियन। अब उसमें आप इकाई ढाई सैकड़ा हजार में शायद दस अरब या दस दस खरब होता शायद, ये जोड़ लेना एक बार, बारह जीरो होंगे, एक के बाद बारह जीरो। चलिए तो भारत जो है, अब देखेंगे भारत के पास जो प्राथमिक उत्पाद है वो कितने हैं, यानी कि हमारा स्तर विश्व में कहां कहां पर आता है प्राथमिक उत्पादों के उत्पादन में। प्राथमिक मतलब दूध में, सब्जियों में, फलों में। अगर हम उसका प्रसंस्करण कर सकें तो हमारे पास बहुत सारा जो सब खराब हो जाता है। कई बार आपने देखा होगा किसान टमाटर उपजाता है और टमाटर की कीमत जब एक रुपए दो रुपए किलो तक गिर जाती है तो वो क्या हो जाता है, पूरा बेस्ट हो जाता है। अगर हम उसको उस समय खरीद करके किसानों से अच्छी कीमत में थोड़ा सा उसका सॉस बना लिया, केचप बना लिया, तो वो फूड प्रोसेस फूड प्रोसेसिंग हो गई और उसकी मूल्य वृद्धि हो गई, तो बाद में हम उसका यूज कर सकते हैं, राइट। तो यहां पर आप देखेंगे तो भारत दूध का सबसे बड़ा उत्पादक है। फल सब्जियों के उत्पादन में भारत नंबर टू पर, फल सब्जियों में भी दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक है, नंबर टू पे आता है। अगर देखेंगे कुल खाद्य बाजार का लगभग एक तिहाई हिस्सा खाद्य प्रसंस्करण भारत में कुल खाद्य बाजार का एक तिहाई हिस्सा है, यानी कि जो टोटल हमारे यहाँ का फूड मार्केट है उन फूड मार्केट में वन थर्ड लगभग तैंतीस प्रतिशत हिस्सा किसका आता है, लगभग तैंतीस प्रतिशत हिस्सा खाद्य प्रसंस्करण का आता है टोटल फूड मार्केट में, यह आपको याद रखना है। चलिए अब देखेंगे आगे कुछ और आंकड़ों की बात कर लेते हैं। तो भारतीय जो खाद्य प्रसंस्करण उद्योग है उसमें देश के कुल खाद्य बाजार का बत्तीस प्रतिशत, मैंने अभी आपको बताया बत्तीस तैंतीस प्रतिशत, लगभग एक तिहाई हिस्सा इसके अंतर्गत आता है, राइट। अब अगर ये बत्तीस प्रतिशत को देखेंगे, ये भारत के सबसे बड़े उद्योगों में से एक हो जाता है, मतलब खाद्य प्रसंस्करण उद्योग बहुत बड़ा उद्योग है, राइट। और ये उत्पादन, खपत, निर्यात और अपेक्षित विकास के मामलों में पांचवा स्थान रखता है, यानी पांचवा सबसे बड़ा उद्योग ये आपका बन जाता है। अगर जीडीपी की बात करें तो भारत के निर्यात का लगभग तेरह प्रतिशत और कुल औद्योगिक निवेश यानी उद्योग में जितना पैसा डाला जाता है, यानी सौ रुपए डाले गए तो उन सौ रुपए सौ रुपए में से छह रुपए किसमें डाले जाते हैं, वो डाले जाते हैं किसके अंदर, इसी फूड प्रोसेसिंग में। और उन्हीं सौ रुपए में से लगभग चौदह रुपए का योगदान क्या होता है, विनिर्माण यानी कि मैन्युफैक्चरिंग में होता है, राइट। तो ये क्या हो जाता है, ये कुल मिलाकर डिस्ट्रीब्यूशन है। आखिर हमारा पैसा जो फूड प्रोसेसिंग में है वो कहां कहां कितना कितना लगा हुआ है। इस क्लास को जरा शेयर कर दो यार, अब दूसरे कुछ उत्पादों की बात करें जिनके उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है, इसको समझना है तो भारत का आम, केला, दूध, अदरक, ये दूध हटा दो, दूध पहले नंबर पे आ जाता है, चावल, गेहूं, आलू, लहसुन, काजू, मूंगफली, शुष्क प्याज, हरी मटर और गन्ने दूसरा सबसे बड़ा भारत इसका उत्पादक है, दूध के मामले में नंबर वन। चलिए नए आंकड़ों के अनुसार देखें तो दुनिया का दूध सबसे बड़ा उत्पादक देख मैंने आपको बता दिया, दूध में नंबर वन पर आता है। भैंस का मांस, पालतू पशु, मोटे अनाज के मामलों में भी भारत सबसे बड़े उत्पादक उसमें आता है। सबसे ज्यादा भैंसों का, क्योंकि भैंसे तो भारत में ही सबसे ज्यादा है और कहीं तो भैंसे पाई नहीं जाती, तो मांस तो सबसे ज्यादा भारत में ही होगा, राइट। तो इनमें भी भारत नंबर वन पे है। मत्स्य पालन, जलीय कृषि, जलीय कृषि मतलब मछली पालन वगैरह इसमें आ जाता है। इनके मामले में यानी मछली पालन में भारत तीसरे नंबर पर, और जलीय कृषि का मतलब ये हो गया कि जल में सिंघाड़े भी होते हैं, जल के अंदर और भी बहुत सारी चीजें उत्पाद पाए जाते हैं, तो उसमें दूसरे नंबर पर भारत का स्थान है, राइट। ये आप याद रखेंगे। फलों और सब्जियों में भी दूसरा नंबर भारत का आता है, यानी भारत के पास बहुत बड़ी मात्रा में क्या है, कच्चा माल उपलब्ध है फूड प्रोसेसिंग के लिए, राइट। फूड प्रोसेसिंग के लिए कच्चा माल है। कुल खाद्यान्न उत्पादन में दूसरे नंबर पर भारत है, यानी कि टोटल जो दुनिया भर के अंदर खाद्यान्न उत्पादन जाता है दूसरा नंबर वन पर चाइना है, भारत दूसरे नंबर पर आता है, राइट। तो भारत में खाद्यान्न प्रसंस्करण का स्तर विश्व के अन्य देशों की तुलना में बहुत कम है, यानी कि हम फूड को बहुत कम प्रोसेस करते हैं। उत्पादन तो हमारे पास बहुत ज्यादा है लेकिन हम प्रोसेस बहुत कम करते हैं, यह आपको याद रखना है। और इसके कारण क्या हो जाता है, हमारे हमारे पास से कई बार खराब हो जाता है। किसानों को अपने खेत में ही कई बार आपने देखा होगा फसलों पर ट्रैक्टर चला देते हैं क्योंकि उनकी लागत भी निकल, नहीं निकल रही होती है। भिंडी की फसल पर, गोभी की फसल पर, टमाटर की फसल पर, प्याज पर कई बार, और कई बार वही कीमतें आसमान छू जाती हैं। तो फूड प्रोसेसिंग उन सब समस्याओं का एक बहुत बड़ा हल हो सकता है, राइट। ये आपको याद रखना है। अच्छा, देश में कुल खाद्य उत्पादन का मात्र 10% ही प्रसंस्कृत किया जाता है, यानी कि अगर किसान ने 100 किलो 100 किलो आलू का उत्पादन किया तो उसमें से मात्र 10 किलो आलू ही क्या होगा, उसको प्रसंस्कृत होगा, फूड प्रोसेसिंग में आएगा, बाकी 90 किलो डेली यूज में ही खत्म होना है। बाकी नब, और इसके कारण क्या हो जाता है, कई बार बहुत बड़ी मात्रा में ही सड़ जाता है, खराब हो जाता है, राइट। तो यह आपको याद रखना है कि क्या कंडीशन बनती है। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करें कुल खाद्य प्रसंस्कृत वस्तुओं के निर्यात में भारत निर्यात जो करता है मात्र 2.2% का भारत का हिस्सा है टोटल निर्यात में, जो कि बहुत कम है, बहुत ज्यादा कम है। अब भारत सरकार इसके लिए क्या कदम उठा रही है, उन कदमों की हम बात यहां पर करेंगे। देखिए, तो सरकार ने पहले तो देखा कि बड़ा इंपॉर्टेंट है खाद्य प्रसंस्करण, तो जुलाई 1988 में खाद्य प्रसंस्करण मंत्रालय बनाया। 1988, जुलाई 1988 सबसे पहले भारत सरकार ने क्या किया, खाद्य प्रसंस्करण का एक अलग मंत्रालय बनाया, जिसके मंत्री वर्तमान में नरेंद्र सिंह तोमर हैं। उससे पहले हरसिमरत कौर सिंह बादल थी, लेकिन उन्होंने कृषि कानूनों के विरोध में अपना इस्तीफा दे दिया और किसानों के समर्थन में आ गई थी। यह आपको याद रखना है। मंत्री कौन है? खाद्य प्रसंस्करण मंत्री। टमाटर, आलू, प्याज, ये वो फसलें हैं जो बहुत लंबे समय तक नहीं रह सकती अगर इनको उचित वातावरण ना मिले तो, राइट। तो जल्दी नष्ट होने वाली फसलें हैं और कीमतों की अनिश्चितता इन पर बहुत ज्यादा होती है। आपने प्याज के दाम एक रुपए किलो से लेकर एक रुपए पर केजी से लेकर तो सौ रुपए पर केजी तक देखे होंगे। यही हाल प्याज का होता है, यही हाल यही हाल आलू का होता है, यही हाल टमाटर का होता है। तो ये अनिश्चितता को खत्म करने के लिए, इससे बचने के लिए एक ऑपरेशन फ्लड चला था। ऑपरेशन फ्लड किसके लिए चला था वो मुझे कमेंट करके बताओ। इसी के तर्ज पर एक ऑपरेशन ग्रीन ग्रीन चलाया गया है ताकि ऐसी सब्जियां जो बहुत जल्दी खराब हो जाती हैं वो जल्दी खराब ना हो, राइट। जरा क्लास को शेयर कर दो आप लोग, ताकि जो सब्जियां ऐसी जो जल्दी खराब हो जाती हैं वो खराब ना हो, उसके लिए एक ऑपरेशन ग्रीन शुरू किया गया। आगे मैं थोड़ा सा बताऊंगा ऑपरेशन ग्रीन क्या है। क्लास को शेयर करो भाई। मिल्क के लिए वेरी गुड, आप लोग पढ़ते लिखते हो, इसका मतलब है पढ़ा करो भाई। अब देखेंगे आगे, तो ऑपरेशन ग्रीन क्या है। ऑपरेशन ग्रीन में किसान किसानों ने अपने उत्पादक संगठन बनाए हुए हैं, वो संगठन, कृषि संभार तंत्र, प्रसंस्करण सुविधाएं, व्यवसाय प्रबंधन, यानी कि जो भी फूड प्रोसेसिंग से और किसानों के बीच का जुड़ा हुआ एक पूरा के पूरा तंत्र है, पूरा के पूरा इकोसिस्टम है, उस इकोसिस्टम के अंदर एक सामंजस्य कोऑर्डिनेशन लाया जाए ताकि एक यूनिट के रूप में काम करें, ताकि ये जो फसल खराब हो रही है वो फसलें खराब, जो उत्पादन खराब हो रहा है वो उत्पाद खराब ना हो। और इसके लिए भारत सरकार ने 500 करोड़ रुपए की एक निधि की भी घोषणा की थी। अब देखेंगे कृषि उत्पादों की विपणन प्रणाली। विपणन प्रणाली का मतलब क्या होता है? मार्केटिंग। यानी कि किसान ने उत्पादन तो कर लिया, अब वो उसे बेचे कहां? तो बेचने की जो एक पूरी की पूरी प्रणाली है, उसका जो पूरा के पूरा तंत्र है, उसमें सुधार के लिए एक ई पोर्टल बनाया गया, ई नाम करके एक मंडी के लिए ई नाम करके योजना लाई गई, उसके तहत मंडियों को ऑनलाइन किया गया ताकि जहां ज्यादा उसको दाम मिल रहा है वहां पर अपनी फसल को वो जाके बेच सके। ग्रामीण कृषि बाजार, इस प्रकार के कॉन्सेप्ट स्थापित किए गए ताकि किसानों को ज्यादा से ज्यादा क्या पहुंच सके, उसका फायदा मिल सके, उनके पास ज्यादा जगह ऑप्शन हो। और उसी की लड़ाई को लेकर ये कृषि उत्पाद बिल है, जहां सरकार एक तरफ मार्केट को खुला छोड़ रही है, किसान विरोध कर रहे हैं कि उनकी एमएसपी से खत्म हो जाएगी, और जो बड़े-बड़े उद्योगपति हैं वो मनमाने ढंग से उनकी तरीकों से उनकी किसानों की फसल को खरीदेंगे, राइट। तो ये आपको याद रखना है। अब इसके बाद एक निवेशक पोर्टल आया, निवेश बंधु। इस पोर्टल का उद्देश्य क्या है कि केंद्र सरकार और राज्य सरकारों की जो नीतियां हैं, राइट, और जो खाद्य प्रसंस्करण क्षेत्र के लिए दिए जाने वाले उनके प्रोत्साहन हैं, उन प्रोत्साहन राशियों के बारे में एक ही जगह जानकारी मिल जाए, उसके लिए एक पोर्टल बना लिया, निवेशक पोर्टल, कि आखिर केंद्र सरकार कौन कौन सी योजनाएं लेके आ रही है और राज्य सरकार कौन कौन सी योजनाएं लेके आ रहा है, किसके लिए, इस खाद्य प्रसंस्करण के क्षेत्र में, राइट। हाँ, सारे बाइलिंगुअल करवा रहे हैं प्रिय, सारे एक, एक दो दिन में सारे बाइलिंगुअल हो जाएंगे। जो नए टेस्ट अपडेट किए जा रहे हैं वो बाइलिंगुअल होते जाएंगे, निश्चिंत रहिए। चलिए अब बात करते हैं, इसके बाद एक और सरकार ने योजना शुरू की थी, उस योजना के बारे में बात कर लेंगे। योजना है संपदा योजना। संपदा योजना फुल फॉर्म देखें, प्रधानमंत्री किसान संपर्क योजना, शॉर्ट में संपदा योजना। किसके लिए? कृषि प्रसंस्करण और समुद्री प्रसंस्करण और कृषि प्रसंस्करण क्लस्टरों के लिए योजना थी, यानी कि पूरे देश को कुछ क्लस्टर्स के अंदर बांट दिया जाए, उन क्षेत्रों पे काम किया जाए और उन्हीं के साथ आगे बढ़ा जाए। संदीप यादव करंट अफेयर आ जाएगा, अभी पढ़ लो जो पढ़ा रहा हूं। उद्देश्य क्या था इसका? उद्देश्य था कि कृषि न्यूनता पूर्ण करना और प्रसंस्करण का आधुनिकीकरण करना। कुल मिलाकर कहने वाली बात यह है कि प्रसंस्करण, जो खाद्य प्रसंस्करण है उसको बढ़ावा देना, उसको ज्यादा से ज्यादा प्रोत्साहन देना, राइट, जिससे क्या हो, जो कृषि बर्बादी हो रही है, यानी कि जो फसलें कई बार किसान खेतों में ही उस पर ट्रैक्टर चला देते हैं या मंडी आते हैं, मंडी में अच्छा भाव नहीं मिला तो किसान खेत सड़कों पर फेंक के चले जाते हैं। तो ये जो प्रकार की जिससे हमारा उत्पाद खत्म हो रहा है उसको समाप्त किया जाए और ज्यादा से ज्यादा क्या किया जाए, उसको यूज हम कर सकें, राइट। इसके अंदर भी तीन अलग अलग उप योजना है, उनके बारे में मैं आगे बात करूंगा। एक है खाद्य प्रसंस्करण की, खाद्य प्रसंस्करण और संरक्षण क्षमताएं और नए कृषि प्रसंस्करण क्लस्टरों का निर्माण करना, विस्तार करना उनका, और बैकवर्ड और फॉरवर्ड लिंकेज स्थापित करना। इनके बारे में थोड़ा आगे डिटेल से बता दूंगा क्या है योजना। पहले एक प्रोजेक्ट समझ लीजिए, mega food project, mega food park का निर्माण इसमें किया जा रहा है। अब ये मेगा फूड पार्क है क्या? देखिए, मेगा फूड पार्क ये होता है, आपको चिप्स मिलती हैं, आप एंड यूजर हो, आपको चिप्स मिलती हैं, राइट। ये उत्पाद हुआ। अब चिप्स के लिए, आलू के चिप्स की बात कर रहा हूं, तो इसके लिए आलू चाहिए। आलू कौन उगाएगा? किसान उगाएगा। तो उन्होंने कहा इसमें किसान को जोड़ो, प्लस अब इसको प्रोसेस करने वाला चाहिए, फैक्ट्री चाहिए, फैक्ट्री चाहिए जो इसको क्या करेगी, मैन्युफैक्चर करेगी, तो एक वो हो जाएगा। तीसरा, आप तो फैक्ट्री जाके नहीं खरीदोगे चिप्स, आप कहां खरीदोगे, दुकानदार से, तो क्या चाहिए, रिटेलर चाहिए, राइट। तो इन तीनों को एक ऐसी सुविधा प्रदान करना जहां तीनों का काम आसानी से हो जाए, यानी कि किसानों को भी अपनी उपज बेचने कम दूर जाना पड़े, फैक्ट्री जो बना रहा है जिसको प्रसंस्करण उद्योग लगाना है उसके लिए वहां पर सुविधा हो, और रिटेलर को सीधा यहां चला जाए और अपना माल खरीद ले, ताकि जो पूरी प्रक्रिया उसको स्मूथ कर देना। और उसी के तहत ये जो प्रोजेक्ट है, कौन सी वाला सिस्टम, ये मेगा फूड प्रोजेक्ट, ये उसी का नाम है, जहां पर किसान प्रसंस्करण करता यानी मैन्युफैक्चरर और खुदरा विक्रेता यानी दुकानदार, उनको एक साथ लाया और कृषि उत्पादन को बाजार से जोड़ दिया। उसके लिए पूरा के पूरा इकोसिस्टम बनाया, एक तंत्र उपलब्ध करा दिया, ताकि जो मूल्यवर्धन है वो ज्यादा हो सके, बर्बादी कम से कम हो और किसानों की भी आय में वृद्धि हो जाए, किसानों को भी उचित मूल्य मिल जाए, तो राइट, और गांव के अंदर रोजगार मिल जाए। तो एक तीर से कई सारे निशाने इसमें हो सकते हैं, राइट। तो इस योजना के तहत भारत सरकार प्रति मेगा फूड पार्क परियोजना के लिए करीब 50 करोड़ रुपए दे रही है एक फूड पार्क को बनाने के लिए, ताकि उसका विकास किया जा सके। अभी तक करीब 22 फूड पार्क ऐसे हैं जो बनकर तैयार हो चुके हैं, 15 में काम चल रहा है और 2 प्रस्तावित है। ये लेटेस्ट आंकड़ा है। चलिए आगे देख लेते हैं हम कौन कौन सा लेटेस्ट आंकड़ा है और क्या क्या चीजें इसमें शामिल हैं। देखिए, कुल उनचालीस फूड पार्क देश के अंदर है, इनमें से 22 काम करना शुरू कर चुके हैं, 15 में निर्माण काम चल रहा है और 2 प्रस्तावित हैं। इनकी लिस्ट भी मैं आपको बताऊंगा। पहले जो 22 प्रस्तावित हैं, 22 काम काम कर रहे हैं, उनकी लिस्ट यहां पर हम बात कर लेंगे। कौन से? एक है श्रीनी मेगा फूड पार्क, ये चित्तूर के अंदर है, आंध्र प्रदेश में। दूसरा है Godavari mega aqua park, aqua समझे यहां पर जल से संबंधित है, एक्वा मतलब पानी, पश्चिमी गोदावरी आंध्र प्रदेश। इसके अलावा north east mega food park Nalbari Assam में है। Indus west mega food park Raipur Chhattisgarh में है। उसके अलावा Gujarat agro mega food park Surat Gujarat में है। Cremica mega food park Una Himachal Pradesh में है। Integrated mega food park Tumkur Karnataka में है। उसके बाद केरल और औद्योगिक अवसंरचना विकास निगम K I N F R A mega food park, ये कहां पर है? पलक्कड़ केरल में है। Indus mega food park Khargone Madhya Pradesh, ये मध्य प्रदेश बड़ा जरूरी याद रखिएगा, सुपर मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कहां पर है? क्योंकि मध्य प्रदेश की परीक्षा की तैयारी कर रहे हो इसलिए आप याद रखिएगा, इंडस मेगा फूड पार्क ये खरगोन मध्य प्रदेश में है, राइट। इसके अलावा अवंती मेगा फूड पार्क ये देवास मध्य प्रदेश में है, तो ये भी सुपर मोस्ट इंपॉर्टेंट हमारे लिए हो जाता है, क्योंकि मध्य प्रदेश के तो हम कम से कम याद रखें कि मध्य प्रदेश में कौन सा कहां पर स्थित है।
अब आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे हम अगले फूड पार्क की, पैंथन मेगा फूड पार्क, ये औरंगाबाद महाराष्ट्र में है। उसके अलावा सतारा मेगा फूड पार्क, ये सतारा महाराष्ट्र में है। उसके अलावा जोरम मेगा फूड पार्क, ये कोलासिब करके जगह मिजोरम में है। उसके बाद M I T S mega food park, ये रायगढ़ उड़ीसा में है। इंटरनेशनल मेगा फूड पार्क, ये फिजलक्का, फिजलक्का पंजाब के अंदर है। और सुखजीत मेगा फूड पार्क ये कपूरथला पंजाब में है। इसके अलावा ग्रीनटेक मेगा फूड पार्क ये अजमेर राजस्थान में है। Smart agro mega food park ये निजामाबाद तेलंगाना में है। और त्रिपुरा मेगा फूड पार्क पश्चिमी त्रिपुरा त्रिपुरा में है। Patanjali food and herbal park ये हरिद्वार उत्तराखंड में अपने बाबा रामदेव वाला हुआ ये। Himalayan mega food park Udham Singh Nagar Uttarakhand में है। और Jangipur Bengal mega food park ये मुर्शिदाबाद पश्चिम बंगाल में है। ये 22 वो फूड पार्क हैं जहां पर ये स्थित हैं और इनमें काम चालू हो चुका, मतलब इन्होंने काम करना शुरू कर दिया है, राइट। फूड पार्क में क्या होता है बेटा? फूड पार्क में एक बार फिर से मैं बता देता हूं, क्योंकि हमें फूड प्रोसेसिंग के लिए एक चाहिए होता है कच्चा माल। कच्चा माल किससे मिलेगा? किसान से। अब एक चाहिए होता है उस फूड पार्क जो कच्चा माल है उसको प्रोसेस करने के बाद उसका एक उत्पाद तैयार करने वाला, जैसे आलू की चिप्स बनाने वाला, तो एक चाहिए हमें फैक्ट्री वाला, और तीसरा चाहिए दुकानदार जो उसको आम लोगों तक पहुंचाएगा, राइट। तो इन तीनों को जिसे किसान इस फैक्ट्री वाले को इजीली क्या दे सकें, अपना माल बेच सकें, दुकानदार जाए इस फैक्ट्री वाले से सीधा खरीद ले, क्योंकि आप लोग तो फैक्ट्री वाले के पास खरीदने जाओगे नहीं। तो किसान जो फूड पार्क होते हैं उनमें प्रसंस्करण कर्ताओं को, फैक्ट्री मालिकों को इस प्रकार की सुविधाएं दी जाती हैं ताकि वो अपना उद्योग वहां पर लगा सकें और ये जो फूड प्रोसेसिंग का मार्केट है ये बड़ा हो सके। समझ में आ गया फूड पार्क में क्या होता है सलीम भाई? आ गया समझ में जरा? और बाकी लोगों को समझ में आया कि नहीं आया एक बार कमेंट करके बता दो कि फूड पार्क में आखिर होता क्या है। नोट्स में पांच नहीं दिए हैं और आगे और पांच नवीन स्वीकृत दिए हैं और पंद्रह की लिस्ट आगे दी है, जरा देखो उसमें, क्योंकि नोट्स थोड़ा सा पहले बने थे, ये अभी अपडेट कर दिए हैं, तो देखो जरा उसमें मैंने पंद्रह पंद्रह या सोलह की लिस्ट और आगे दी है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ जाएंगे, बात करेंगे खाद्य प्रसंस्करण और संरक्षण क्षमता। जो फूड पार्क के जो नया राष्ट्रीय मिशन है उसके तहत कुछ और व्यवस्थाएं की गई हैं, जैसे कि खाद्य प्रसंस्करण और संरक्षण क्षमता यूनिट स्कीम। इसमें क्या किया जाता है, करीब सत्तर परियोजनाओं को इसके तहत मंजूरी मिल, मिल चुकी है, यानी खाद्य प्रसंस्करण और संरक्षण की क्षमता के लिए अलग अलग परियोजना सरकार बना रही है, तो उन्हीं के लिए ये है। इसके अलावा है कृषि प्रसंस्करण समूह के लिए बुनियादी ढांचा, यानी कि जो क्लस्टर बनाया जा रहा है उनके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर विकसित करना, वहां की लाइट की व्यवस्था करना, उनके लिए सही रोड वगैरह उनकी व्यवस्था करना, जो उपयोगी जानकारी उनकी व्यवस्था करना, तो इसमें करीब जो है आपको इनके लिए तैंतीस परियोजनाओं को मंजूरी मिल गई है।
बैकवर्ड और फॉरवर्ड लिंकेज बनाना, यानी कच्चे माल की उपलब्धता बनाना। बैकवर्ड का मतलब होता है कच्चा माल फूड मार्केट तक पहुंच जाए, मतलब फूड प्रोसेसर तक पहुंच जाए, उसकी व्यवस्था करना, और जो उनने माल बना लिया वो माल माल बाजारों तक पहुंच जाए, राइट, यानी कि गांव से फैक्ट्री तक और फैक्ट्री से बाजार तक, तो उसके लिए उनको लिंकेज, उनको जोड़ने की व्यवस्था करना, राइट। ये क्या है आपको बैकवर्ड और फॉरवर्ड लिंकेज बनाने की प्रक्रिया। इसके बाद आप देखेंगे मानव संसाधन और संस्थान, यानी कि जो खाद्य प्रसंस्करण और उद्योग मंत्रालय है उसने प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना के अंतर्गत एक उपयोजना चालू की है। उपयोजना का नाम है मानव संसाधन और संस्थान कौशल विकास योजना, और इस योजना के तहत कौशल अवसंरचना यानी कि ज्यादा से ज्यादा लोगों को स्किल्ड किया जाए, और स्किल करने के लिए पाठ्यक्रम विकसित किया जा रहा है, हिंदी भाषा में, अंग्रेजी भाषा में और जो क्षेत्रीय भाषाएं हैं उसमें विकसित किया जा रहा है, राइट, ये आपको याद रखना है। अच्छा, अब एक भारत ने नीति लाई है, राष्ट्रीय खाद्य प्रसंस्करण नीति। भारत सरकार एक नई नीति लेकर आई है। क्या है ये नीति? इसके तहत जो भारत का खाद्य ग्रिड है, ग्रिड क्या होता है? किसी भी चीज को एक दूसरे से जोड़ देना, लिंक कर देना, ये पूरा ग्रिड कहलाता है, राइट। और जो राष्ट्रीय शीत श्रृंखला ग्रिड है, शीत श्रृंखला ग्रिड का मतलब है क्योंकि आलू, प्याज ये इस प्रकार की चीजें हैं जिनको अगर आप कोल्ड स्टोरेज में रखेंगे या प्रॉपर स्टोरेज में रखेंगे तो ही बचेंगे, कोल्ड स्टोरेज में नहीं रखा गया तो ये खराब हो जाते हैं, राइट। तो उसी के लिए क्या किया गया, इनके निर्माण पर ध्यान केंद्रित किया गया, यानी कि ज्यादा से ज्यादा हम कोल्ड स्टोरेज बढ़ाएं ताकि किसानों का अतिरिक्त उत्पादन उन पर उनमें डाला जा सके और बाद में जब उनकी मांग जनरेट हो तब उनको बेचा जा सके, ताकि बहुत ज्यादा मूल्य वृद्धि भी ना हो जाए, महंगाई भी, और किसानों को अपनी फसलें खराब भी ना होना पड़े, उनको बेचना भी ना पड़े, राइट। तो इस पर ध्यान केंद्रित किया। साथ में देश के अंदर कोने कोने में खुदरा बाजार यानी रिटेल मार्केट तैयार किया ताकि बाजारों में किसानों की खपत को पहुंचाया जा सके। नोट्स कैसे मिलेंगे? नोट्स के लिए ऐप डाउनलोड कर लीजिए, ऐप से आप नोट्स बुक कर सकते हैं। चलिए, आठ बजे क्लास होगी भाई साइंस की। गठन, गठन क्या, क्या इसमें जो है कृषि और जो खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री जो वर्तमान में नरेंद्र सिंह तोमर हैं, उनकी अध्यक्षता में राष्ट्रीय खाद्य प्रसंस्करण विकास परिषद का गठन किया गया है। इसमें राज्य सरकार, भारत के उद्योग संघ और भारत सरकार के जो दूसरे विभाग हैं, वो संबंधित विभाग, उद्योग विभाग वगैरह, उनके सदस्य इसमें शामिल हैं। और यह परिषद खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय की एनएमएफपी सहित जो काफी सारी योजनाएं हैं उनको दिशा निर्देश प्रदान करेगी। यानी कि ये एक परिषद बनाई गई है, ये परिषद देखेगी कि किस प्रकार से हम खाद्य प्रसंस्करण को और आगे बढ़ा सकें, राइट। ये आपको याद रखना। उद्देश्य क्या है? उद्देश्य ये है कि जो खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय है, इस मंत्रालय की जो योजना है उनका जो क्रियान्वयन हो रहा है, यानी कि उन योजना को जो लागू किया जा रहा है उसको हम क्या कर दें, विकेंद्रित कर दे, कर दें, यानी एक ही जगह से उनका मॉनिटरिंग किया जा सके, राइट।
खुदरा बाजार रिटेल मार्केट, जहां आप नॉर्मल दुकानें होती हैं, खुदरा बाजार कहते हैं, रिटेल मार्केट। आप मोबाइल खरीदने जाते हैं, फैक्ट्री नहीं जाते, आप आपके मोहल्ले पड़ोस में जो दुकानें होती है वहां जाते हैं, आप सामान लेने पंसारी की दुकान पे जाते हैं, वो हो गया आपका खुदरा बाजार, रिटेल मार्केट, राइट। चलिए, तो इसमें राज्य सरकार और केंद्र शासित प्रदेशों को भी इसमें भागीदार बनाया जा सके, क्योंकि एंड ऑफ the day राज्य सरकारों को ही इसको लागू करना होगा, राइट। चलिए, खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय की योजनाओं के लाभार्थियों को, यानी इस योजनाओं से जिनको लाभ होना है उनको राज्य सरकारों के साथ संबंध बनाने में आसानी हो, राज्य सरकारों के साथ भी वो जुड़ सकें। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे अब हम मध्य प्रदेश की। मध्य प्रदेश का जो उद्यानिकी और खाद्य प्रसंस्करण विभाग है, क्योंकि एमपी की तैयारी हम कर रहे हैं तो ये इंडिया की बात हुई, अब मध्य प्रदेश की बात हम करते हैं। मध्य प्रदेश की बात करते हैं। मध्य प्रदेश में उद्यानिकी की जो फसलें हैं उनके क्षेत्र और उत्पादन में वृद्धि करने के लिए, यानी कि ज्यादा से ज्यादा लोग उद्यानिकी वाली फसलें लगाएं और संतुलित आहार लोगों को मिले, इसके लिए 12 फरवरी 1982 को भारत सरकार का जो, सॉरी, राज्य सरकार का जो कृषि विभाग है, कृषि मंत्रालय है, उस मंत्रालय के अंतर्गत उद्यानिकी और फॉर, फार्म फॉरेस्ट्री संचालनालय की स्थापना की गई, यानी उसके तहत एक संस्था बनाई गई, राइट। कौन सी संस्था? उद्यानिकी और फार्म फॉरेस्ट्री संचालनालय। क्वेश्चन कैसे बनेंगे उसके लिए मैं एक अलग से हमारी एमसीक्यू सीरीज चालू होगी, चिंता मत करो, राइट। चलिए, तो मध्य प्रदेश शासन के द्वारा उद्योगिक उद्यानिकी के क्षेत्र में प्रदेश को और अग्रणी बनाया जाए, ज्यादा से ज्यादा लोग उद्यानिकी वाली फसलें लगाएं, इसी के लिए कृषि पर आधारित उद्योगों को बढ़ावा देने के लिए उद्यानिकी एवं प्रक्षेत्र वानिकी और मध्य प्रदेश कृषि विकास निगम को मिलाकर, यानी इन दोनों को मिलाया गया जो पहले बनाया गया था, कृषि विभाग से अलग किया गया और एक उद्यानिकी एवं खाद्य प्रसंस्करण विभाग का गठन किया गया। कब किया गया? 2005 में। कब गठन हुआ? 2005 में गठन हुआ। अच्छा, मुख्यमंत्री खाद्य प्रसंस्करण योजना अब मध्य प्रदेश में भी लागू है, राइट। चलिए, इस योजना में शिक्षित बेरोजगार जो युवा हैं, यानी कि पढ़े लिखे हैं लेकिन जिनके पास रोजगार नहीं है, उनको एक से ढाई एकड़ भूमि प्रति हितग्राही, यानी प्रत्येक व्यक्ति को एक एकड़, दो एकड़, ढाई एकड़ तक भूमि तीस साल के लिए लीज पर उपलब्ध कराई जाएगी। और इस योजना में फूलों की खेती के लिए सौ सौ एकड़ के क्लस्टर तैयार किए जा रहे हैं, ताकि वहां पर क्या हो, क्लस्टर बने, क्लस्टरों में उन जगहों पर फूलों का उत्पादन हो और वो फूल मार्केट्स में पहुंचाए जा सकें। प्रदेश के अंदर दो उद्यानिकी महाविद्यालय, एक रहली के अंदर जो कि सागर में है और छिंदवाड़ा में प्रारंभ किए गए हैं। उद्यानिकी महाविद्यालय याद रखना, एक उद्यानिकी महाविद्यालय पहले से मंदसौर में संचालित है। कृषि महाविद्यालय की बात नहीं कर रहा हूं मैं, उद्यानिकी महाविद्यालय की बात कर रहा हूं, राइट। ये पहले से मंदसौर में संचालित है। और इंडो इजराइल प्रोजेक्ट शुरू किया गया है उद्यानिकी के क्षेत्र में, तीन सेंटर ऑफ एक्सीलेंस भी स्थापित किए जा रहे हैं।
इंडो इजराइल यानी इजराइल के साथ मिलकर भारत के सहयोग से। कौन सा? साइट्रस का सेंटर ये छिंदवाड़ा में, वेजिटेबल्स का सेंटर मुरैना में और फ्लोरिकल्चर का सेंटर भोपाल में। ये तीनों के तीनों सेंटर ऑफ एक्सीलेंस होंगे, यानी कि आदर्श होंगे। लीज का मतलब होता है किराए पर देना, पट्टे पर देना। लीज का मतलब ये होता है कि एक उसकी एक रकम आपसे ले ली जाती है और 30 साल के लिए आपको वो जमीन दे दी जाती है कि 30 साल तक आप उस पर यही खेती करेंगे, एक विशेष उद्देश्य से ही दी जाती है, राइट। ये आपको याद रखना है। चलिए, तो ये था हमारा पूरा वीडियो। अगर अभी भी आप नोट्स प्राप्त करना चाहते हैं तो नोट्स आप प्राप्त कर सकते हैं। ये पूरे जो क्लास थी नोट्स के द्वारा ही, नोट्स में सब कुछ इन पर दिया गया है। 1299 में इंग्लिश मीडियम के, 1399 में, 1299 में हिंदी मीडियम, 1399 में इंग्लिश मीडियम, और इनके साथ 500 रुपए की टेस्ट सीरीज आपको फ्री मिल रही है। यानी कि ये नोट्स आपको 800 रुपए में पड़ रहा है, ये नोट्स 900 रुपए में पड़ रहा है और घर पहुंचा रहे हैं, आपको कोई उसके लिए अलग से चार्ज नहीं देना। टेस्ट सीरीज आप जरूर ज्वाइन कर लें। मैं आप लोगों से विशेष निवेदन करूंगा जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं टेस्ट सीरीज, क्योंकि साढ़े आठ हजार क्वेश्चन इसमें हम आपको दे रहे हैं, आठ हजार तीन सौ, साढ़े आठ हजार क्वेश्चन दे रहे हैं और ये पर्याप्त होंगे इस एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए, राइट। किस नोट से पढ़ा रहे हैं? Exam Gurooji के नोट्स हैं, उसी से पढ़ा रहे हैं, किसी और के नोट्स से हम नहीं पढ़ा रहे हैं। शमशीर। चलिए, आप लोगों की कोई आ, ये क्लास थी यहीं तक। अभी 8 बजे फिर से क्लास शुरू होगी, 8 बजे फिर से क्लास शुरू होगी साइंस की, वो लेना मत भूलिएगा। आज की बात यहीं समाप्त। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।